अब इसको extract करना है सबसे पहले हैं यहां पर open with करते हैं यहां पर keep using और इसके बाद यहां पर extract जो भी है ठीक है और पिर यहां पर open करते हैं तो यहाँ पर Code Light यहाँ पर extract हो गया है और यहाँ पर येक्सी percent है तो गूल करेबाई करेगा दो करते हैं फिर यहाँ पर yes फिर यहाँ पर next फिर यहाँ पर accept कर रहते हैं यहाँ हो नह lift हो और किस्ट प्र इंस्टॉल होगा see program files code light order में, तो यहां पर code line ठीक है, change करना तो change it कर सकते हैं, icon create करते हैं, यहां पर click launch कर देते हैं, फिर यहां पर install करते हैं, तो वो बस थरी देर में install हो जाएगा, अब देखिए, install हो गया है, तो यहां पर icon create हो गया हो, code line का, यहां पर create हो गया, अब यहां पर finish पर कर देखिए, तो यह launch रहे हो direct code line, देखिए, code line, platform में जहां पर C or C++, PHP का program यहां पर देख सकते हैं, यहां पर यह netres2 version है, 11.0.1, यहां पर देखिए, a new version, code line available for download, यहां पर लो कर देते हैं, भी जो रहते हैं, तो यहां पर welcome to the setup wizard, if your code line is already configured, where you like to skip, तो यहां पर next, next, set of compilers scan, scan करते हैं, यहां पर देखिए, TDM GCC compiler जो कि मैंने install किया था, यह यहां पर आगिया, अब next भी करते हैं, फिर यहां पर, जो आपको window अच्छा लगता है, वो आप कर सकते हैं, देखिए, crossy कि अच्छा है, यहां पर यतना सब रहा है, कोई भी आप set कर सकते हैं, white यह सही है, चलिए अब इस पर next भी किलिक करते हैं, यहां पर white space, यह सब, ठीक है, यह सब ठीक है, आप किलिक करते हैं, तो यहां पर new version है, अगर download करना तो करिया है, भी नहीं करते हैं, तो यहां पर इसके बाद आपको जाना परेगा, new में, तो यहां पर file, यहां पर new workspace, तो यहां पर select करते हैं, C++ को, ठीक है, फिर यहां पर ok करते हैं, workist नहीं, space दे रहते हैं नाम इसका, cpp, ठीक है, तो यहां पर होगा c user document, cpp के अंदर, same, ठीक है, यहां पर यह workspace create हो गया है, फिर यहां पर file में जाते हैं, फिर यहां पर new project में जाते हैं, तो यहां पर GUIA console है, unit है, तो यहां पर console पर select करते हैं, console के अंदर यह सब है, तो यहां पर simple executive है, जो भी आपको यह recommend करते हैं कि यहीं दोनों में से use कीचे, simple executive है, GCC और G++, तो चले GCC पर select करते हैं, फिर next, फिर यहां पर fire का नाम देते हैं, फिर यहां पर project का बात है, c is a joint document cpp, उसके बाद यहां पर इसका नाम देते हैं, d test, अब यहां पर next पर click करते हैं, फिर यहां पर compiler यह, अब यहां पर tdm जाओ, और download के अधर यह, automatic यहां पर आगया है, फिर यहां पर debugger है, यह, फिर यहां पर default, अब यहां पर click करते हैं, finish पर, इसके अंदर यह आगया है, फिर यहां पर main.c, यह आगया है, तो यह इसका by default program है, तो सबसे पहले चले इस program का हम simple बलाते हैं, यह यहां पर इसकी चलत नहीं है, और यहां पर return का भी चलत नहीं है, ठीक है, तो यहां पर, यहां पर आगया है, उसके अदि यहां पर आपको change करना पर एगा debug to release, ठीक है, और उसके बाद यहां पर start continue debug, build and debug, तो यह दिखिए, debug साई से हो गया, कोई यहां पर error नहीं है, अब यहां पर run करना है, ठीक है, तो, यह तो है debug के लिए, अगर run करना है, तो इसके लिए, यहां पर build में जाए, run करना है, यहां पर build और execute, तो यहां पर देखिए, hello world यह build रोकिए, इस तरह से हम, और C का program, और content में execute कराते हैं, अब मैं आपको C++ का program बताने जा रहा हूँ, तो इसके लिए, यहां पर फार में जाए है, फिर यहां पर new project, उसके बाद यहां पर gcc, c के लिए है, और gp++, यह c++ के लिए, next पर जानते है, यहां पर project का राम देता है, cpp test, फिर यहां पर next पर क्लिक करते है, यह देखिए, यहां पर जाते है, यहां पर जाते है, cpp test, तो यह देखिए, cpp यहां पर, इसका बत्ती है code, c++ में, तो c++ में, तो इसके लिए आपको, इसको, c++ code दिखने के लिए, तो has to include, यहां पर आपको जात है, i.o, f-strain, st, stream.stream आ ले, उसके बाद यहां पर int main, यहां पर दो नमबर को add करने का प्रोग्राम दिखते है, int a, b, sum, टीक है, उसके बाद यहां पर cout के अंदर, लिखते हैं, enter to number, फिर यहां पर c in में जाते हैं, फिर यहां पर a को enter कराएंगे, फिर यहां पर b को enter कराएंगे, और फिर यहां पर sum equal to a plus b, फिर यहां पर cout फिर से, यहां पर ads के space छोड़ने के बाद, यहां पर sum के value को rate कराते हैं, तो चलिए अब इसको execute करते हैं, यहां पर जाते हैं, और run पर click करते हैं, तो enter the two number, तो यहां पर enter कराएं, 12, 9, तो यहां पर output होना है, 21, जो किसा ही है, तो यहां पर a, b sum, तो यह output screen पर display होगा, और जो कुछ भी enter करेंगे, वो a और b receive करेंगा, sum equal to a plus b, तो add करेंगे, वो sum में जाएगा, सबसे पहले 8 characters पर छोड़ने के पादी, यह sum के value को rate इस दरों से code rate का use करके, C और C++ का program लिखते हैं, और फिर execute करते हैं, तो इससे related आगो कोई question है, तो comment किजिए, जो reply करेंगा, तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं, यह topic के साथ नहीं video, thank you